हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपके अपने यूट्यूग चैनल हरद्वाज के पसम मैं हूं दीपक भरद्वाज मैं आज आप लोगों को बहुत ही मोटिवेस्टनल और मैथमेटिक्स के परती छात्रों की रूजहन क्यों कम है इसके बारे मैं आज जहन करी दूँगा विशेष्ट मैंने देखा है कि बाइलोजी लेने वाले छात्र का सबसे बरा प्रब्लेम मैथमेटिक्स है वो प्रब्लेम इसलिए है क्योंकि टेंथ तक तो वो मैथमेटिक्स परहे थे किन्तु होता क्या है जो ही वो बच्चे 11 में इंट्री मारते हैं उनके मन में लगने लगता है कि मेरा तो सब्जेक्ट बाइलोजी है और उन्हें साथ इस बात का ख्याल नहीं रहता है कि मुझे फिजिक्स भी परना है और जब आप नीट की भी तैयारी करेंगे तो उन्हें भी मैथमेटिक्स का बगएर नॉलेज आप आगे नहीं कुछ कर सकते हैं इसलिए क को बिना मैथमेटिक्स का कोई option ही नहीं है क्योंकि जब आप फिजिक्स में परेंगे फिजिक्स के पार्ट को जो ही स्टार्ट करेंगे वेक्टर वेक्टर 11 में स्टार्ट ही होता है और वह भी मैथमेटिकल पार्ट ही है उसमें ट्रिगरोमेट्री का पार्ट आएगा ही उ तो देखते हैं कि उनका किस तरफ मुमेंट है अधिकांस बच्चे ससी बेंकिंग की तयारी में घूश जाते हैं बाद में घूशने के बाद उन्हें पता चलता है कि मेरा mathematics से ही सबसे weak है बेटे उसका weak होने का सबसे main point यह है कि आपने mathematics के परती आपनी रूची को नहीं बढ़ाया है जब आप mathematics के परती अपनी रूची को बढ़ाएंगे तो आपका concept किलियर हो जाएगा और जो ही concept किलियर होगा आपको mathematics समझ में ओने लगेगा सबसे पहला चीज यूट्यूब पर बहुत सारे इसे teacher भरे परे हैं जो कि एक से एक question बताएंगे एक से एक trick बताएंगे लेकिन उन्हें साइध ये मालूम नहीं है कि यूट्यूब पर विथे बच्चे में अधिकाउंस बच्चे एक प्रोक्स 50 से 60 पर से फंडामेंटल नहीं सीख पा रहे हैं फंडामेंटल उनका कमजोर है जब जिनका फंडामेंटल कमजोर होगा वो कभी भी mathematics को नहीं सीख पाएंगे चुकि ये एक practice का चीज है और सबसे पहला चीज आप algebra के ही topic को लेंगे तो सबसे पहला चीज हमको basic से चलना होगा जब तक आप basic से नहीं परहेंगे तो तक आपको समझ में नहीं आएगा कोई भी चीज जब दिवार को हम खड़ा करते हैं तो उसका पहले base बनाते हैं और base बनने के लिए क्या करना परेगा वह एक साल में आप सबसे पहले एक काम करो कि 6 से लेकर 10 तक के जो भी mathematics के book हैं जो भी concept है उस concept को जाम लिजिए चुकि ट्रिक तभी काम करता है जब आपका fundamental ठीक हो क्योंकि बिना fundamental का आपका trick नहीं काम करेगा और आपका fundamental ही आपको साम दंड भेद सभी तरफ से शक्रब्यू भेदने की काबिल बनाएगा जब आपके पास साम दंड भेद सारे गुन को नहीं जोनेंगे तो आप चक्रब्यू को नहीं भेद सकते हैं और इसके लिए आपको mathematics का fundamental प्रहना होगा और मैंने भी बीडियो जब स्टार्ट किया था मैं भी कोशिस कर रहा था कि बहुत बरे बरे कोस्टेन बहुत अच्छे-च्छे SAC-CGL, CHSL, banking बगेरे का कोस्टन में सोच रहा था कि मैं बताऊगा लेकिन मैंने देखा क्या कि बच्चे का fundamental ठीक नहीं है और fundamental ठीक नहीं है अब कहिए का सर्फ fundamental क्या ठीक नहीं है अब बच्चे अधिकांस बच्चे को root पूछ दिया जाता है root tube का cube क्या होगा तो बच्चे इस root को देखने के बाद उनके दिमाग में tension होने लगता है कि ये आखिरकार ये root 2 तो समझ रहे हैं लेकिन इसका cube है तो उनको ये चीश समझने में बहुत समय लग जाता है कि इसका value 2 root 2 होगा तो मैं सोच रहा हूं कि ओईसे छात्र जो biology के छात्र हैं जो अपने आपको जो ही 10th pass किये अपने आपको mathematics से रिष्टा खत्म करना चाह रहे थे उन सारे छात्रों के लिए मैं अब fundamental से परहूंगा मतलब zero से hero बनने की कोसिस करूंगा बड़े-बड़े सवाल बबड़े-बबरे बहु Hart बहुत सारे य्यूटूबर वएठे हुए बहुत सारे teacher ओसे वाइड़े यह जो आपको बड़े बड़े सवाल देंगे कि देखो बैटे यह SSCCL में पूछा हुआ है देखो बेटे ये CHSL में पूछा हुआ है ये CPO में पूछा हुआ है अरे यार ये CPO बगएरा में जो पूछा हुआ है न वो बच्चे को समझ में नहीं आ रहा है 80% बच्चे को तो A पलस B का होल क्यूँ नहीं आ रहा है A square पलस B square रहीं आ रहा है ठीक है और YouTube सिर्फ YouTube इसलिए का जाता है YouTube से आप knowledge ले सकते हैं उसमें कहीं कोई दूर आए नहीं है बसरते आपका fundamental ठीक हो और fundamental ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको mentally ये सोचना होगा कि हमको fundamental ठीक करना है क्योंकि कोई भी teacher आपको memory नहीं है pen drive नहीं है जो अपने memory से निकालकर आपके memory में push कर देगा और आपके दिमाग में चला जाएगा ऐसा कुछ भी नहीं है आपको मेहनत करना होगा बिना मेहनत कुछ भी नहीं मिला है ठीक है इसलिए आपको मेहनत करना होगा कहता है ये कहा जाता है कि भवर में घाव खाता है उसी का मन होता है छुपा उस बेदना में अमर बलदान होत क्योंकि जब तक आप पर छेनी हथवरी नहीं लगेगा, जब तक आपका fundamental ठीक नहीं होगा, जब तक आप question practice नहीं करेंगे, तब तक आप एक best student नहीं हो सकते हैं, चाहे वो किसी भी subject का ले ले, mathematics ये calculation का subject है, दूसरी ची mathematics practice का subject है, आप English भी करेंगे, उसमें भी teacher आपको, क्योंकि आप, आपको ये समझोने की जरुत नहीं है, आप समझ चुके हैं, कि यदि अच्छे से, अच्छे marks लोना है, selection लेना है, तो इसके लिए हमको practice करना होगा, और बेटा आपको practice करना ही होगा, बिना practice का कुछ नहीं मिला है, किसी को नहीं मिलेगा, और mathematics में, तो मैं, म नहीं करेगा, तो उसका भी selection क्या, उसका भी mathematical term दिमाग से निकल जाएगा, इसलिए teacher भी मेहनत करता है, आप मन लोग की percentage स्टार्ट किया हो, percentage के जब आप 1000-2000 सवाल लगा लेंगे न, तो आपको दिमाग में अपने आप concept अन लगेगा, और आपको लगने लगेगा, कि यहा तो आप चाह कर भी कुछ भी नहीं कर सेकते हैं, और आप से सवाल नहीं बनेगा, किसी भी आप चाहे बरे से बरे यूट्यूबर का class join कर लो, उससे कोई फर्क होने वाला नहीं है, आपको सबसे पहला चीज, आपको अपना basic करना होगा, दूसरा चीज, practice करना होगा, तिसर यह आप पूछ रहें, तो आप यह सोच कर चलें कि मुझे कुछ नहीं आता है, वो सोच कर जब आप उससे पूछेंगे, तो आपके पास सीखने की tendency रहेगे, जब तक आपके पास सीखने की tendency नहीं रहेगी, तब तक आप एक best student नहीं बन सकते हैं, क्योंकि question पूछ कर, आप अपने काम पे ध्यान दीजिया, और मैं अब जो भी कलास लूँगा, फंडामेंटल से कलास लूँगा, चुकि बरे-बरे यूट्यूबर ये यूट्यूबर वे भरे-बरे हैं, जो की बरे-बरे question को बताते हैं, इसलिए मैं सबसे पहला basic आपका ठीक करने का कोसिस और वो चात्र जो biology लेकर पर रहे हैं, या commerce लेकर पर हैं, या मतलब यह सोच कर चले कि mathematics से दूर-दूर तक लिस्ता नहीं बनाना है, और वो general competition की तैयारी में घुसे हैं, तो उनको मैत करना होगा, बिनो मैत का कुछ भी नहीं होने वाला है, तो चले दोस्तों, आप मेरे इ सवाल नहीं, छोटे-छोटे सवाल, जो का fundamental ठीक कर देंगे, और जब fundamental आपका ठीक हो जागा, बेश ठीक हो जागा, तो अपने आप दौरने लोग होगे, तो कोशिस मेरा रहेगा कि अब आपका fundamental ठीक किया जाए, चले इसी वाद के बाद आपके साथ, मैं जुर रहा हूं, और आप मेरे साथ जुरिए, ताकि आपका भविष्ट उज्वल हो, और मेरी सुभकमना आपके साथ है, चले धन्यवाद,